रविवार को केंद्री राज्यमंत्री प्रफेसर एस्पी सिंग बगहिल ने शास्त्री पुरम इस्थत बलूनी पब्लिक स्कूल की नई ब्रांच का उधगाटन किया उधगाटन का रिक्रम के दौरान शहर के कई वरिष्ठ लोग भी मौजूद है क्वालिटी एजुकेशन को बढ़ावा देने के उधेश से बलूनी पब्लिक स्कूल की एक और नई ब्रांच शास्त्री पुरम में खोली गई है जिसका उधगाटन रविवार को केंद्री राज्यमंत्री प्रफेसर एस्पी सिंग बगहिल ने किया इस दौरान RKGM कॉलेज के चेरपर सनकेपी सिंग समयत शहर के कईवरिष्ट लोग भी मौजूद रहे उधगाटन कारिक्रेम के दौरान आगरा लोग सभा सांसादेवं केंद्री राज्यमंत्री प्रफेसर एस्पी सिंग बगहिल ने कारिक्रेम में मौजूद सभी अभिभावकों को क्वालिटी एजुकेशन का महत्व समझाया इस दौरान उन्होंने बाबसाव भीम रामबेटकर को भी याद करते हुए उनके बताए हुए संदेशों को भी दोहराया की बात है कि आगराश शहर को एक बहुत क्वालिटी एजुकेशन का विद्धाले की एक नई ब्रांज बलूनी पब्लिक स्कूल जो सास्ती पुरम में मिली है मैं नवीन बलूनी जी का और उनकी टीम का आभार प्रकेट करना चाहूंगा कि एजुकेशन के छेतर में वो बहुत अच्छा कर रहे हैं और इस समय कई राज्यों में उनकी संस्नाई खुली हुई है और यहाँ पर एक अच्छी क्वाल्टी एजुकेशन दी जाएगी आगे बढ़ने का तरीका के वल गुट क्वाल्टी एजुकेशन इसके लावा कोई दूसर नहीं है इनी विद्यालों से पढ़े हुए बच्चे 2047 विज़ जब माजादी के सोवर्स मना रहे होंगे तो भारत एक विक्सित राष्ट होगा, एक सुपर पावर होगी, नंबर वन एकनौमी होगी इस देशाम में केवल अच्छी एजुकेशन के पढ़े हुए बच्चे ही कर रहे हैं बलूनी पबलिक स्कूल की नई ब्रांच के उधगाटन पर स्कूल के चात्र चात्राओं द्वारा भी कई सांस्कृते कारिक्रम प्रस्तुत किये गए नंधे मुन्ने बच्चों ने मंचपर मर्मोह की प्रस्तुतियां पेश की बता दें की शुरुआती दौर में बलूनी पबलिक स्कूल नरसरी से आठवी क्लास तक रहेगा और आने वाले समय के साथ इसको बार्वी क्लास तक ले जाने का प्रयास रहेगा आज यहां पर हम लोग ने इनिट स्री बलूनी का उठगाटन किया एशास्तुगरम में जो की मानिय सांसर जी जो आरा श्री एश्प सिंग मगिल जो आरा उठगाटन किया गया और नवीन बलूनी जी का जनम दिल बच्चों ने बढ़ चल के बनाया यहां पर हमने काफी सारी एक्टिविटीज भी रखी थे बच्चों के लिए फन एक्टिविटीज थी सारी नई ब्रांच के उधगाटन की मौके पर बलूनी पबलिक स्कूल शास्त्रीपुरम के डिरेक्टर गौरव सिंग और सौरब सिंग ने बताया कि इस ब्रांच को खोलने का उदेश समाज को सही दिशा की ओड़ ले जाना है और बच्चों को क्वालिटी एजुकेशन अब दिल है फिलहाल स्कूल में एडमिशन ओपन है और अप्रेल में फर्स्ट सेशन स्टार्ट होने जा रहा है सी न्यूस के लिए अनिल कुमार सेंग की रिपोर्ट